अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, welcome back to another vlog. कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब ठीक हो। अच्छा जी, हमारे घर में आज dawat है। dawat कुछ ऐसी है कि हमारी मेरे जो भाई हैं वो उमरा करके आए हैं, तो वो हमारे घर आ रहे थे, तो उसके लिए मतलब खाना शाना बनाऊंगी और जो जो मैं आप लोग बनाऊंगी वो उसकी जो सारी डिटेल वीडियो है ना वो मैं आप लोगों के साथ ना शेयर करूँगी। बहुत ही कम बजट में मैंने ना इतना अच्छा dawat का जो है ना वो अरेंजमेंट कर लिया था। यहाँ पे अब्बू जो थे वो सामान वगैरह लेकर आ गए थे, जो जो चीज़ें मुझे चाहिए थी। आ, सारा मसला जो था ना, सारा प्रोग्राम जो था ना एंड पे <laughs> आगे समझदार हैं आप। जब खाना शाना मैंने सारा रख लिया, एंड पे लाइट चलेगी, पर मैंने इतने शौक़ से इतना मज़ेदार सब कुछ बनाया था। आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब आपने ज़रूर करना है। बस यहाँ पे मैंने नाश्ता वगैरह किया। नाश्ता करने के बाद जो हमारी हेल्पर थी वो भी आ गई थी, वो सफाइयाँ वगैरह कर रही थी। तो उसके बाद जो है ना आ, मैं और भाभी जो ना गाड़ी में अब वो सामान लेके आए थे वो जो है ना वो सारा किचन में लेके आ रही है। अभी काम शाम जो है वो चल रहे हैं। उनकी फैमिली इतनी बड़ी नहीं है, बस भाई भाभी और उनके दो तीन बच्चे हैं, बस वही आ रहे हैं। चलें जी, जो dawat की तैयारी है वो हम यहाँ पे शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम बना रहे हैं गाजर का हलवा। जिस तरह आप लोगों को पता है कि सर्दियों में ये गाजर का हलवा खाया जाता है और सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी, तो बाहर जो हमने मिट्टी का चूल्हा बनाया हुआ ना, अम्मी वहाँ पे मतलब आग वगैरह जला के ना सारे वहाँ बैठे हुए थे आग सेकने के लिए। तो अम्मी अम्मी ने कहा कि तुम मुझे ना ये सारा कुछ इधर ला के पकड़ा दो, तो मैं इधर ही बैठ के बना लूँगी। यहाँ पे ना तकरीबन दो से तीन किलो गाजरें थी, हम आ, मतलब सिर्फ़ dawat के लिए बना रहे थे। दो तीन किलो गाजरें थी, उनको कद्दूकश करके और इस तरह से हमने ना पतीली के अंदर डाल दिया। हम देश की पतीली जो भी आप कर लें। और इसके बाद जो है ना हमने इसके अंदर जो है ना वो दूध डाल देना है। दूध डालने के बाद हमने इसको पकने देना है। जितनी जितना ये पकेगा ना उतना ही ज़्यादा ये मज़ेदार बनेगा। यहाँ पे ना तकरीबन दो दो किलो दूध था, जो हमने तीन तीन या ढाई किलो गाजरें होंगी उसके अंदर ना हमने ये दो दो ढाई किलो दूध ही जो है ना वो हमने डाल दिया। उसके बाद हमने इसको पकने देना। अम्मी ने बनाया था, वैसे रेसिपी जो थी ना वो मैं शूट कर रही थी आप लोगों के लिए कि मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ना इसके अंदर पानी डाल के इसको पका, सॉरी दूध डाल के इसको पकाते रहना। जब जब ये इस स्टेप पे आ जाएगा ना तब हमने इसके अंदर जो है ना वो चीनी डालनी है। चीनी जो है हम इसके अंदर ना थोड़ी कम डालेंगे, हमारी फैमिली में मतलब इतना मीठा जो है वो पसंद नहीं किया जाता। अच्छा जी, चीनी इसके अंदर डालने के बाद इसके अंदर इसके अंदर दो अदद हमने अंडे डाल दिए थे। अंडे जो हैं वो आप जितने मर्ज़ी अपने मतलब अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा पसंद है या कम पसंद है। बाकी अभी जो ऑलमोस्ट जो है ना वो हलवा तैयार होने वाला है। जब इसके अंदर अच्छा जी मैं आपको बता दूँ, इसके अंदर अम्मी ने ना देसी घी डाला था, वो मैं सीन नहीं ले सकी। तो अभी इसके अंदर ना मुझे लग रहा था कि थोड़ा थोड़ा पानी है, तो अभी मैं अंदर ले आई थी इसको किचन में तो मैं बस इसके अंदर थोड़ा सा थोड़ा सा मैंने मक्खन डाल के ना तो मैंने इसको फिर ना कर लिया था। हलवा जो है वो हमारा तैयार है, इतना मज़े का बना था। हालाँकि हमने इसके अंदर कुछ भी ज़्यादा चीज़ें नहीं डाली हैं तो इसका टेस्ट भी इतना मज़ेदार था। दूध मतलब हमने दूध इसमें ज़्यादा डाला ना तो दूध से डेफ़िनेटली इसमें मज़ेदार ही बना था। तो बस यहाँ पे इसकी खूबसूरती के लिए मैं इसके ऊपर एक अदद अंडा बॉयल करके वो डाल दूँगी। अब मज़ेदार सा जो हमारा दावत के लिए एक दावत के लिए मतलब एक डिश जो है वो तैयार हो गई है। अब हम दूसरी रेसिपी की तरफ़ चलते हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ चिकन टिक्का मैकरोनी, जिसको बनाने के लिए मैंने एक बाउल जो है वो बोनलेस चिकन का ले लिया। चिकन जो अब जब मैंने मंगवाया था अब्बू को कह के तो बोनलेस चिकन मंगवाना जो है वो मैं भूल गई थी। तो फिर मैंने इसके अंदर जो है ना <laughs> जो चिकन आया था पकाने के लिए, कढ़ाई बनाने के लिए तो मैं एक लेग पीस लेके ना उसको बड़ी मुश्किल से मैंने छोटी छोटी ना बोटियाँ कर ली, बस मैंने मैनेज कर लिया। तो बस इसके अंदर मैंने ना थोड़ा सा जो है ना तकरीबन दो से दो, एक एक डेढ़ चम्मच जो है मैंने टिक्का मसाला लगा के और एक अदद जो इसके अंदर लीमू है वो लगा के तकरीबन इसको घंटे डेढ़ के लिए रख देंगे और उस दूसरी साइड पे हम मैकरोनी को बॉयल कर लेंगे। आप लोगों को लगेगा कि मैं फ़ौरन से बनाने लगी हूँ, बाकी ये सब कुछ मैं आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रही हूँ। बहुत मेहनत से मैंने ये दावत का मेन्यू जो बनाया और, और दूसरी बात मैं अभी वीडियो एड मतलब कुकिंग करना, साथ में शूट करना, बाद में एडिटिंग करना, वॉइस ओवर करना, ये चीज़ें मुश्किल हो जाती हैं। बहुत मेहनत मेहनत से मैंने ये सारा कुछ किया। आप लोगों ने मेरी वीडियो को ज़रूर वायरल वायरल करवाना है ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मोटिवेशन मिले कि मैं काम अच्छा कर रही हूँ। बस यहाँ पे कढ़ाई के अंदर कुकिंग ऑयल शामिल कर देंगे। कुकिंग ऑयल शामिल करने के बाद जो है ना, जो हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था चिकन, बोनलेस चिकन जो हम जिसको टिक्का मसाला लगाया था, वो हम जो है ना वो इसके अंदर डाल के इसको पका लेंगे। और इसके अंदर बिल्कुल भी बाकी कोई लहसुन, अदरक, बाकी जितनी भी सारी सब्ज़ियाँ वगैरह हैं कुछ भी नहीं जाएगा। इसमें हमने चिकन टिक्का मसाला डाला है और उसके बाद जो है हम इसको स्मोक का जो है ना वो मतलब दम लगाएंगे। बस यहाँ पे चिकन को फ्राई करेंगे और चिकन को गला लेंगे और उसके बाद इसके अंदर जो है ना आधा टमाटर, सिर्फ इसके अंदर टमाटर डालेंगे और टमाटर को भी इसको गला लेंगे। और अगर आपको लगे कि इसके अंदर थोड़ा सा नमक कम है तो आप नमक जो है वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक टमाटर डाल दिया है और अब इसके अंदर जो चिली सॉस, सोया सॉस और विनेगर जाएंगे, जो कि अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको भी स्किप कर सकते हैं। बहुत सिंपल वे में मैंने ये चिकन टिक्का मैकरोनी जो है वो मैंने बनाई है और सीरियसली इतनी मज़ेदार बनी थी। आप लोगों ने मेरी वीडियो को सॉरी मेरी ये ये वाली जो रेसिपी है ना इसको ज़रूर आपने ट्राई करना है। और दूसरी बात आपको अगेन कह दूँ कि मेरी मैंने बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाई है, आप लोगों ने इस वीडियो को ज़रूर वायरल वायरल करवाना है।
अच्छा जी, इसके अंदर मैंने चिली सॉस, सोया सॉस और विनीगर जो है वो डाल दी है। अब इन तमाम सॉसेस को डालने के बाद जो है इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जो टमाटर हैं तब तक वो भी गल जाएंगे। और दूसरी साइड पे मैकरोनीज़ जो हैं वो भी मैंने बॉयल कर ली हैं। अब जो हैं मैकरोनी मतलब नॉर्मली जिस तरह नमक और कुकिंग ऑयल डाल के बॉयल करते हैं इस तरह बॉयल कर लिया है। और ऑलमोस्ट जो है वो हमारी चिकन टिक्का मैकरोनी मज़ेदार सी बहुत सिंपल वे में वो तैयार है। अब जो है हम इसके अंदर थोड़ी सी ना चिली चिली गार्लिक सॉस जो होती है ना वो डाल देंगे। अगर आपके पास है तो डाल लें, अगर अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर दें। मुझे यहाँ पे थोड़ी सी जो है ना वो नमक और मिर्च कम लग रही थी तो मैंने थोड़ी सी इसके अंदर दरा मिर्च और थोड़ा सा जो है ना वो नमक डाल दिया है। और उसके बाद इसके अंदर मैं चिली गार्लिक सॉस जो है वो डाल के फ्लेम को मैं ऑफ़ कर दूँगी। और इसके बाद अगर आपको लगे कि सॉसेस जो हैं वो कम हैं तो आप इसको दोबारा डाल सकते हैं। अच्छा जी, अब बारी आती है इसको दम लगाने की। एक कोयला जो है उसको मैंने गरम कर लिया था और बस इसका जो है हम दम लगा देंगे। इतना इसका मज़ेदार सा फ्लेवर आया था, पर ना आ, इसका वो ढक्कन में सुराख था ना तो मैंने इसके ऊपर उंगली रख ली। बस यहाँ पे हमारी जो चिकन टिक्का मैकरोनी है वो भी तैयार है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, सॉरी अगर आपको मेरी ये वाली रेसिपी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को आपने लाइक करना है और सब्सक्राइब ज़रूर करना है और मेरी वीडियो को वायरल ज़रूर करवाना है क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाई है। अब चलते हैं हम अपने अगली रेसिपी की तरफ। वैसे आप लोग बताएं कैसे हैं, ठीक हैं, क्या चल रहा है आपकी लाइफ में, क्या अच्छा किया, क्या करने वाले हैं। आप लोगों को मेरे व्लॉग्स, मेरी कुकिंग की वीडियोस देखना कैसा लग रहा है? अगर अच्छा लग रहा है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आजकल सर्दी इतनी है कि कुछ काम करने को दिल नहीं करता सीरियसली। अच्छा जी, मैकरोनी तैयार है और दूसरी साइड पे यहाँ पे मैंने सैलड जो है वो बना के रख लिया था। रैंडमली इसको काट के सैलड बना के रख लिया था। और मिंट जो था वो मिंट का जो बना के रखा हुआ था चटनी सी वो नहीं थी तो मैंने फिर ज़ीरा डाल के तो फिर मैंने वो वाला रायता बना के वो भी रख लिया था एक साइड पे। बाकी अभी हमारी एक रेसिपी जो रह गई है उसकी तरफ चलते हैं। बस यहाँ पे रायता सलाद बाकी सारा सामान जो है वो बना के एक साइड पे रख लेंगे। अच्छा जी, अब हम आते हैं अपनी सेकंड लास्ट रेसिपी की तरफ। यहाँ पे कुछ चिकन और आलू को हमने बॉयल कर लिया था। ये वाली रेसिपी जो है वो मेरी फेवरेट है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ पे आलू और चिकन को अच्छी तरह से हम मैश कर लेंगे और इसको हम चाइनीज़ कबाब भी कहते हैं, आलू और चिकन के कबाब भी कहते हैं, इसको हम टिक्कियाँ भी कहते हैं, इसको हम <laughs> जो आपका दिल करता है ना वो कह लेते हैं। वैसे हम हमारे घर में तो इसको चिकन और आलू के, आलू और चिकन की जो टिक्कियाँ या कबाब कहा जाता है। यहाँ पे पुदीना, सॉरी हरा धनिया, थोड़ा सा प्याज और एक अदद बारीक कटी हुई जो है ना वो मैंने हरी मिर्च इसके अंदर शामिल कर दिया है। ये सारी चीज़ों को अंदर डालने के बाद ना इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद जो जो इसके अंदर मसाले जाएंगे वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये बड़ी मज़ेदार बनती हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसको बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने इसके अंदर जो है पिसी हुई लाल मिर्च डाली है और अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा ज़ीरा डाल दूँगी।
अगर आपके पास चिकन पाउडर है तो वो भी डाल सकते हैं। अगर अब मैंने इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च डाली है और एक पिंच जो है वो मैंने इसके अंदर हल्दी का डाल दिया है। और यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ। नमक जो है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या टेस्ट और क्वांटिटी के अकॉर्डिंग जो है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आज सर्दी इतनी लग रही है, वॉइस ओवर करना इतना मुश्किल हो रहा है कि मेरे <laughs> मेरे वर्ड ही नहीं सही निकल रहे। यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो गरम मसाला मैंने इसके अंदर डाल दिया और ये थोड़ा सा इसके अंदर जो है ना वो इसको क्या कहते हैं, सूखा धनिया वो डाल दिया। और यहाँ पे ये ये सारी चीज़ें डालने के बाद इसको जो है ना वो हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जो हाथों से काम करने का मज़ा आता है ना वो चमचे चमचों से कुछ नहीं आता। वैसे इतनी सर्दी में मैंने कुकिंग भी की है, दावत का एक मेन्यू भी तैयार किया है और मैंने रिकॉर्डिंग भी की है आप लोगों आप आप लोगों के लिए और उसके बाद अभी मैं बैठ के एडिटिंग भी कर रही हूँ और वॉइस ओवर भी कर रही हूँ। तो आप लोगों ने ज़रूर सब्सक्राइब करना है और वीडियो को, ये वाली वीडियो को ज़रूर वायरल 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 करवाना है। अच्छा मैं आप लोगों को अभी से एक बात जो है ना वो क्लियर कर दूँ कि मैंने एक डिसिप्लिन के साथ जो है ना वो सारी जो एडिटिंग करके ना एक जो सारी जो चीज़ें हैं इनको तरीके से मैं कवर कर रही हूँ। ये नहीं कि कि मैंने अभी बनाया और अभी ये सारी चीज़ें फ्राई करने लगी हूँ, अभी सर्व करने लगी हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मैं रिकॉर्डिंग करती गई सीन लेती गई हूँ कि जब मैं सर्व करूँगी, बाकी एडिटिंग के दौरान जो है ना वो स्टेप बाय स्टेप एक रेसिपी बता के फिर दूसरी रेसिपी, ये सारी चीज़ें जो है ना वो कर लूँगी। यहाँ पे ना जो हमारी चाइनीज़ कबाब हैं, आलू या चिकन के कबाब हैं, वो हमारे ऑलमोस्ट डन है। इसको अंडा डाल सॉरी अंडा लगा के हमने ना इनको ना तवे के ऊपर फ्राई कर लेना और सीरियसली ये इतने मज़े के बनते हैं हमारे घर में, ये ऑलमोस्ट सबको बहुत पसंद है। वैसे भाई जो हैं वो ज़्यादा चिकन वगैरह के साथ नहीं खाते, तो वैसे मुझे तो ये बड़े पसंद हैं। चलें जी, यहाँ पे जो हमारे जो हमारे आलू और चिकन के कबाब है वो भी तैयार हैं। अब हम अपनी लास्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं जो मैं बना रही हूँ चिकन, वो भी एक जो शादियों में नहीं बनता देगी स्टाइल में, वो उस स्टाइल में बना रही हूँ। बस यहाँ पे लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्चें, ये सब कुछ ब्लेंडर में डाल के इनको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी और उसके बाद जो है हम फ्लेम को <laughs> ऑन करेंगे और कढ़ाई के अंदर कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे। कुकिंग ऑयल शामिल करने के बाद जो है वो जो सारा हमने मिक्सचर जो तैयार किया था वो इसके अंदर डाल देंगे। और मैंने ना मेहमानों के आने में टाइम था तो मैंने हल्की आंच पे ना जो सालन था ना वो पकता गया और इतना मज़े का बना था। वैसे प्लान था कि पहले ना हम देसी जो चिकन है ना वो बना लेंगे, पर पता नहीं मिला क्यों नहीं है। जहाँ से हम गोश्त वगैरह लेते हैं शायद वो दुकान नहीं खुली हुई थी, तो फिर मैंने यही बना लिया और ये भी सालन इतना मज़े का बना था, सबको बहुत अच्छा लगा। तो बस यहाँ पे यहाँ कुकिंग ऑयल जो था वो गर्म हो गया और उसके बाद जो है ना मैं ये सारा जो मिक्सचर है वो इसके अंदर डालूँगी और इसके अंदर जो है ना।
लाल मिर्च डालूँगी। लाल मिर्च डालने के बाद हल्दी डालूँगी और हल्दी डालने के बाद इसके अंदर नमक डालूँगी और इसके बाद इसके बाद इसके अंदर मैं डालूँगी चिकन टिक्का मसाला। अगर आपके पास है तो डालें, अगर अगर आपके पास नहीं है तो आप चिकन कढ़ाई, चिकन कोरमा मसाला या जो भी आपके पास है वो डाल दें। अच्छा मैं इसके इतने थोड़ी सी दड़ा मिर्च और ज़ीरा भी डाला था। बस फिर इसके अंदर जो है वो आधा पैकेट जो है चिकन टिक्का मसाला का डाल के और इसको बस अच्छी तरह से भून लेंगे और उसके बाद जो है इसके अंदर चिकन डाल देंगे और चिकन डालने के बाद चिकन को थोड़ी देर के लिए भूनेंगे और जितनी जितना आपने शोरबा या ग्रेवी बनानी है उतना पानी डाल के उसको हल्की आंच पे ना पकने के लिए रख देंगे और हल्की आंच के ऊपर जो है ना वो सालन पकता रहेगा और इतना मज़ेदार सालन बना था। हाँ बस इस बात का आपने ख्याल रखना है कि जो चिकन है उसकी बुनाई है आपने बहुत अच्छी करनी है क्योंकि जो खाने में टेस्ट डेवलप होता है ना वो सारा बुनाई का होता है। तो चिकन डालने के बाद जो है ना आपने इसके, इसकी बुनाई अच्छी करनी है ताकि जो लहसुन अदरक की एक एक ही एक स्मेल सी होती है वो निकल जाए। और बुनाई करने के बाद आप अपना, अपने हिसाब से जितना आपने पानी डालना है डाल के तो इसको अच्छी तरह से ना हल्की आंच पे रख के, रख दें ताकि ये गलता रहे और पकता रहे। इसका इतना मज़ेदार सा जो है ना वो टेस्ट आता है ना, बड़ा मज़ेदार बनेगा। आप लोगों ने ऐसे ज़रूर ट्राई करना। बस यहाँ पे चिकन डाल दूँगी और इसको भून दूँगी। बस फिर इसके अंदर पानी डाल के और इसको हल्की आंच पे पकने के लिए रख दिया था। और जो सालन था ना ऑल में ऑल यार मुझसे बोला क्यों नहीं जा रहा, ऑलमोस्ट पक गया था। और इसके अंदर थोड़ा सा मैंने गरम मसाला और थोड़ा तो <laughs> थोड़ा सा मैंने इसके अंदर सूखा धनिया डाल दिया था और हरा धनिया भी डाल दिया था। यहाँ पे सालन जो है वो भी तैयार है ऑलमोस्ट और इतना मज़े का बना था, आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है। और बस यहाँ पे जो वीडियो है हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इस तमाम रेसिपियाँ अगर आ, अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। मैंने बहुत मेहनत से मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि मैं आप लोगों के साथ अपना जो एक मज़ेदार सा मिनी सा छोटू सा मेन्यू है dawat का मेन्यू वो आ, और वो भी बजट फ्रेंडली जो है ना वो आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को सपोर्ट करना है और वायरल करना है ताकि मुझे मोटिवेशन मिले इस ताकि मैं आप लोगों के लिए मज़े मज़े की इस तरह की और क्विक आसान और लो बजट या आपके बजट के लिहाज से इस तरह की रेसिपीज़ जो हैं वो लेके आती रहूँ। यहाँ पे जो सालन है अब मैं वो सर्व करूँगी। ऑलमोस्ट जो है मेहमान आ चुके थे। ऑलमोस्ट मैं क्यों कह रही हूँ, बस यहाँ पे <laughs> लाइट जब मैंने खाना रखा और लाइट भी चलेगी, यहाँ पे सब लोग बैठ के खाना खा रहे थे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह सुबह किसी अच्छे व्लॉग के साथ या अच्छी कुकिंग की वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। भाई जो है उमरा करके आया था, वो मेरे लिए वहाँ से परफ्यूम लेके आया था, वो मैं आप लोगों अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।